दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल M P E S B M P P B Vyapam M P T T दो हज़ार तेईस संविदा वर्ग एक ऑनलाइन फॉर्म फिलअप के बारे में। तो दोस्तों, आज से एम पी वर्ग एम पी टी टी दो हज़ार तेईस के लिए फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए हैं। तो आपको अपना ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार से भरना है तो वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको M P online M P E S B की ये ऑफिशियल साइट खोल लेना है। दोस्तों, आपको फॉर्म भरने की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहां पर आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग तथा मध्य प्रदेश शासन जनजातीय कार्य विभाग के अंतर्गत उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए पात्रता परीक्षा 2023। तो यहाँ पर दोस्तों फॉर्म भरने की स्टार्ट डेट है 12 जनवरी 2023। आप इसे 27 जनवरी 2023 तक अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों फॉर्म भरने से पहले इस नोटिफिकेशन को यहाँ से पीडीएफ को डाउनलोड करके आपको पढ़ लेना है। फिर उसके बाद में यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर हाई स्कूल टीईटी 2023 हेतु आवेदन, तो यहाँ पर इस डब्बे पर टिक करेंगे और आगे बढ़ाने वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर अपना सामान्य पंजीकरण क्रमांक डालना है, यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ और कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और सत्यापित कर आगे बढ़ाएं। अगर आपने यदि आपने प्रोफाइल का पंजीकरण नहीं किया है तो नवीन प्रोफाइल के लिए यहाँ क्लिक करें। अगर आपकी प्रोफाइल नहीं है तो यहाँ पर आपको अपने सर्वप्रथम प्रोफाइल बनाना है। तो मेरे पास ऑलरेडी बनी हुई है, फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको क्या आपके पूर्व में पंजीकृत प्रोफाइल हैं तो आपको यहाँ पर नहीं पर क्लिक करना है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पर ईमेल आईडी, ये कैप्चा कोड को फिल करेंगे और ओटीपी सेंड करेंगे तो आपके नंबर पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी को डाल के आपको सबमिट करना है। फिर आपके नंबर पर दोबारा से एक ओटीपी जाएगा, उसमें आपकी प्रोफाइल पंजीकरण आईडी और पासवर्ड रहेगा, उसको फिर से आपको यहाँ पर जाना है। फिर यहाँ पर आपको हाँ बटन पर क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पर सामान्य पंजीकरण डालना है, यहाँ पर पासवर्ड कैप्चा कोड को फिल करना है और लॉगिन करना है। जैसे आप प्रोफाइल डालकर लॉगिन करेंगे तो आपके सामने प्रोफाइल पंजीकरण ई के वाई सी के माध्यम से होगी। तो यहाँ पर आपको अपना, आपके पास में आधार कार्ड है तो यस करेंगे। उसके बाद में ई के वाई सी ओ टी पी द्वारा सत्यापन करें, इस पर क्लिक करके आगे बढ़ाने वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर डालना है और ये कैप यहाँ पर इस डब्बे पर टिक करेंगे और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे। उसके बाद में जनरेट ई के वाई सी ओ टी पी पर क्लिक करेंगे के आधार में जो नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी की यहाँ पर डाल के ओटीपी डालने के बाद में गेट डिटेल पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं मेरी ऑलरेडी बनी हुई है। तो यहाँ पर ये आपको आवेदक का नाम डाल देना है और यहाँ पर आवेदक का उपनाम हो तो यहाँ पर डालना है। उसके बाद में यहाँ पर फादर्स नेम डाल देना है, यहाँ पर मदर्स नेम और यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालना है। उसके बाद में क्या आप मध्य प्रदेश के हैं, अगर एमपी के हैं तो हाँ करेंगे, नहीं हैं अदर स्टेट के तो नहीं करेंगे। उसके बाद में आप पुरुष है या महिला वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, U R S C S T O B C. उसके बाद में अगर आप जनरल है, ई डब्ल्यू एस है तो हाँ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको उच्च शैक्षणिक योग्यता का स्तर आपके पास में यहाँ पर you ji, P G, graduation जो भी हो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में निवास का क्षेत्र ग्रामीण या शहरी सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अगर विकलांग है तो हाँ कर सकते हैं और उसकी डिटेल दे देना है, नहीं तो आपको नहीं पर टिक करना है। दोस्तों यहाँ पर आप वैवाहिक विवाह की स्थिति, अगर आप विवाहित हैं तो हाँ करके विवाह की तिथि और ये डिटेल दे देंगे, नहीं है तो नहीं पर टिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको पत्र व्यवहार के लिए अपना वर्तमान पता डाल देना है। यहाँ पर मकान नंबर, गली मोहल्ला, गांव का नाम, यहाँ पर क्षेत्र कॉलोनी, यहाँ पर तहसील या शहर का नाम और यहाँ से अपना राज्य सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आपको अपना जिला सेलेक्ट करना है। यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको आवेदक के शरीर का स्थायी पहचान चिन्ह, तो आपके शरीर पर कोई निशान है, तिल हो या कट जो भी हो वो यहाँ पर आपको डाल देना है इस बॉक्स में। और यहाँ पर आपको परीक्षा कक्ष में प्रस्तुत किए जाने वाला फ़ोटोयुक्त पहचान पत्र, तो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। Voter ID, Aadhaar, driving, PAN card, passport, अंकसूची, इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है, उसका नंबर यहाँ पर डालना है, यहीं पर टिक करेंगे। और यहाँ पर क्या आप अपने बैंक खाते का विवरण देना चाहते हैं, अगर देना चाहते हैं तो यस करके उसकी डिटेल दे सकते हैं, नहीं चाहते हैं तो नो पर टिक करेंगे और यहाँ पर इस डब्बे पर टिक करेंगे, यहाँ पर आपको क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों नियम पुस्तिका के नियम क्रमांक के अनुसार प्रारूप में फ़ोटो हस्ताक्षर, तो यहाँ पर आपको क्लिक है टू डाउनलोड टेम्पलेट, यहाँ से आपको टेम्पलेट डाउनलोड कर लेना है। ये टेम्पलेट को आपको प्रिंट आउट निकाल के और यहाँ पर आपको इस बॉक्स में यहाँ पर स्वयं घोषणा पत्र, तो मैं घोषणा करता करती हूँ, यहाँ से ये तीनों लाइन उतार देना है इस बॉक्स के अंदर अंदर, इंग्लिश में या कोई हिंदी में, दोनों में से कोई एक भाषा, और इस बॉक्स के बीचों बीच अपना साइन करना है। यहाँ पर अपना फोटोग्राफ चिपकाना है। यहाँ पर दोस्तों आपका जो फोटोग्राफ है वो यहाँ पर देख सकते हैं, आवेदन करने की तिथि से तीन माह से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए, तो आप अपना लेटेस्ट नया फ़ोटो ही खिंचवा के अपलोड करें तो ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर फिर आपको व्यू सैम्पल इमेज यहाँ पर क्लिक करके यहाँ से आप ये एग्जाम्पल दिया हुआ है वो देख सकते हैं। इस तरीके से आपको अपना फ़ोटो लगाना है बीचों बीच और यहाँ पर साइन और इस तरीके से हेड राइटिंग लिखना है। उसके बाद में इस तरीके से नहीं लिखना है और ये फ़ोटो और साइन ये वाला गलत तरीका है, तो आपको इस फॉर्मेट में ही ये हेड राइटिंग डिक्लेरेशन भरना है। फॉर्मेट है उसको स्कैन करके यहाँ पर आपको चॉइस फाइल पर क्लिक करके और अपलोड करना है, जिसका साइज़ 200 के बी 220 के बी से अंदर होना चाहिए। चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे, फिर व्यू इमेज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपका फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर और हेड राइटिंग इन तीनों डब्बों में फिक्स सही आ जाए। उसके बाद में यहाँ पर तीनों पर टिक करेंगे। अगर सही से नहीं आए तो आपको उसको एडजस्ट करके दोबारा से चॉइस करके व्यू करना है। इस तरीके से आपको अपलोड करना है। उसके बाद में सही दिखने के बाद में यहाँ पर upload photo signature hand writing वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपकी जन्मतिथि प्रमाण पत्र हेतु आपकी दसवीं, बारहवीं, आठवीं की मार्कशीट आपको अपलोड कर देना है और यहाँ पर अपना जाति प्रमाण पत्र हो तो वो सेलेक्ट करके यहाँ से अपलोड करना है। तो इसकी 700 से 800 और हाइट 400 से 950 पिक्सल के अंदर होना चाहिए। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों आपको अपनी जो मार्कशीट है डॉक्यूमेंट पेंट में खोलना है, फिर यहाँ पर रिसाइज का ऑप्शन मिलेगा आपको, उस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको पिक्सल पर क्लिक करना है और वहाँ पर आपको दिया था 750, आपको ये वाले मेंटेन वाले ऑप्शन पर ये टिक हटा देना है। 750 यहाँ पर आपको 900 और उसके बाद में ओके करेंगे तो आपका जो साइज़ है वो परफेक्ट हो जाएगा। तो आपको इसको यहाँ से सेव कर लेना है और इसी प्रकार से आपको अदर डॉक्यूमेंट भी साइज़ में बना लेना है। यहाँ पर दोनों अपलोड करेंगे, उसके बाद में आप सबमिट डिटेल पर क्लिक करेंगे तो आपका फाइनली रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, एमपी व्यापम प्रोफाइल बन जाएगी आपकी। तो उसका प्रिंट आउट निकाल के रख लेना है अपने पास में आपको। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना पंजीकरण क्रमांक डालना है, डेट ऑफ बर्थ, और यहाँ पर आपको सत्यापित कर आगे बढ़ाने पर लॉगिन करना है। यहाँ पर दोस्तों आपकी जो डिटेल्स है पंजीकरण के अनुसार सारी आ जाएगी। उसके बाद में आगे बढ़ाने पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे की साइड में जाना है। तो यहाँ पर आपको भूतपूर्व सैनिक है या दिव्यांग, तो यहाँ पर आपको बिना वर्क पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको क्या आप शासकीय निगम मंडल स्वशासी संस्था के कर्मचारी अथवा नगर सैनिक हैं, अगर इनमें से हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर भी आपको नहीं पर टिक करेंगे, यहाँ पर भी आपको नहीं पर टिक करेंगे। यहाँ पर क्या आप विक्रम पुरस्कार सम्मानित खिलाड़ी है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको सब पर नहीं पर टिक करना है। अगर इन कैटेगरी में आते हैं तो यस कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको शिक्षण का माध्यम, तो ये ध्यानपूर्वक आपको सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली इससे रिलेटेड जैसे एडमिट कार्ड है, रिजल्ट है, आपको सबसे पहले वीडियो मिल जाए। तो यहाँ पर आपको अपनी शिक्षण का माध्यम, आपने सबसे पहले बारहवीं क्लास हिंदी मीडियम से पढ़ा है या अंग्रेजी या अन्य, वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपका स्नातक ग्रेजुएशन हिंदी मीडियम था या अंग्रेजी या अन्य, वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपका स्नातकोत्तर आप हिंदी मीडियम से है या अंग्रेजी मीडियम, वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको पात्रता परीक्षा में प्रश्न पत्र के भाग ब हेतु स्नातकोत्तर उपाधि के विषय जिनमें परीक्षा में सम्मिलित होंगे, नियम पुस्तिका के अध्याय तीन के नियम क्रमांक सात के अनुसार यदि आवेदक द्वारा एक प्रश्न पत्र विषय से अधिक चयन किया जाता है तो उसे उस सभी प्रश्न पत्र के अनुसार योग्यता का प्रमाण लगाना अनिवार्य होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो विषय, यहाँ पर आपकी विषय दी हुई है, यहाँ पर विषय कोड, अगर आप एक से ज़्यादा विषय के लिए टिक करते हैं तो आपके पास में उसका प्रमाण पत्र क्वालिफिकेशन होना चाहिए, वो ज़रूरी है। तो आपको जैसे मान लीजिए हिंदी में करना है, हिंदी के लिए तो यहाँ पर पेपर कोड हिंदी, उसके बाद में मान लीजिए अंग्रेजी करना है तो अंग्रेजी, और यहाँ पर संस्कृत करना है तो संस्कृत। तो यहाँ पर दोस्तों ध्यानपूर्वक आपको स्नातकोत्तर उपाधि के विषय जिनमें परीक्षा में सम्मिलित होंगे तो आपको अपने हिसाब से जिस भी परीक्षा के लिए आपको सम्मिलित होना है वो यहाँ से आपको उसी विषय पर टिक करना है अगर आपके पास में एलिजिबिलिटी है तो। उसके बाद में यहाँ पर आपको प्रोसीड इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्या आप नियम पुस्तिका के अध्याय एक क्रमांक पाँच के अनुसार दी गई न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता रखते हैं? तो यहाँ पर आपको क्रमांक शैक्षणिक अर्हता, तो यहाँ पर दोस्तों नंबर एक उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए क्या आप टेन प्लस टू प्रणाली के अंतर्गत बारहवीं कक्षा की परीक्षा अथवा पुरानी पद्धति से हायर सेकेंडरी अथवा समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण हैं और संबंधित विषय में द्वितीय श्रेणी में स्नातकोत्तर उपाधि के साथ बीएड या उसके समकक्ष या अंतिम वर्ष में अध्ययनरत। अगर आप स्नातकोत्तर उपाधि के साथ बीएड या उसके समकक्ष या फिर आप अंतर अंतिम वर्ष में अध्ययनरत हैं तो आप इसको हाँ करेंगे। पद जीरो थ्री शैक्षणिक अर्हता है, यहाँ पर क्या आप टेन प्लस टू प्रणाली के अंतर्गत बारहवीं कक्षा की परीक्षा पुरानी पद्धति से हायर सेकेंडरी अथवा समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण हैं, संबंधित विषय में द्वितीय श्रेणी में स्नातकोत्तर उपाधि के साथ बीएड या उसके समकक्ष या अंतिम वर्ष में अध्ययनरत। और यहाँ पर उच्चतर उच्च माध्यमिक शिक्षक संस्कृत के लिए यहाँ पर दोस्तों आपको उच्च माध्यमिक शिक्षक का हो गया ये, यहाँ पर आपको उच्च माध्यमिक शिक्षक संस्कृत के लिए यहाँ पर अथवा में संस्कृत पाठशाला, यहाँ पर संस्कृत पाठशाला के उच्च माध्यमिक शिक्षक संस्कृत के संबंध में संस्कृत साहित्य व्याकरण आदि में मान्यता प्राप्त संस्था विश्वविद्यालय से द्वितीय श्रेणी में आचार्य उपाधि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता होगी। इसके अतिरिक्त बीएड प्रशिक्षण होना अनिवार्य है। तो यहाँ पर आपको जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसके हिसाब से आपको यहाँ पर यस करना पड़ेगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको परीक्षा शहर की प्राथमिकता, यहाँ पर आपको इनमें से ये चारों परीक्षा सेंटर अलग-अलग आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में घोषणा पत्र इस डब्बे पर टिक करेंगे और आगे बढ़ाने वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपने फॉर्म की पेमेंट करना है। तो यहाँ पर ये ओबीसी कैंडिडेट से फॉर्म है, तो यहाँ पर तीन सौ साठ रुपये दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले प्रिंट बटन पर क्लिक करना पड़ेगा, उसके बाद में ही आपको प्रोसीड टू पेमेंट बटन पर क्लिक होगा। आपको सबसे पहले इसका एप्लीकेशन नंबर लिख लेना है और प्रिंट बटन पर क्लिक करके इसको सेव भी कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने फॉर्म की फाइनली पेमेंट कर देना है। यहाँ से आप net banking, debit card, IMPS, UPI, wallet, इन किसी से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपका जैसे ही फाइनली फॉर्म सबमिट होगा तो उसका प्रिंट आउट निकाल के सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप MP TET 2023 संविदा वर्ग एक 2023 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे आने वाली लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।